शिवरात्री के महापरव की समस्त हिमाचल वासियों को शत शत बधाई आज महिला दिवस भी है हिमाचल प्रदेश की सभी बहनों बहुत बहुत बधाई देते हुए हम एक और बधाई उनको देना चाहते हैं शद्ये नरेंद्र भाई मोदी जी ने आज के शुप दिन पर बहनों के लिए एक नायाब तोफ़ा दिया देश की सभी बहनों को सौर रुपया गैस का सिलेंडर उसके रेट में कटाती करके बहुत बड़ी राहत दिये इतना ही नहीं उज्वला योजना के अंतरकत जो गैस की सबसीड़ी है उसको अगले तीन साल के लिए और कॉंटीनियू किया है पिछले दस सालों में मोदी सरकार ने बहनों के उत्थान के लिए अनेक अनेक कदम उठाए चार करोड घरों को बना करके दिया और उनका मालिकाना हक बहनों को तीस करोड बहनों को और विशेश मुद्रा लोन उपलब्द कराके उनका कारोबार खड़ा करने में मदद किये चार करोड और लखपती दीदी बनाने का लक्षे रखा हजारों हजारों ड्रोन दीदी बनाने के दिशा में देश आगे बढ़ा रहे हैं स्वरोजगार महिला सम्मान और 40 साल के लंबे अंतराल के बाद 33 परसेंट आरेक्षन लोगसभा में विधहंग सभाओं में बहनों को परदान कर एक नया कीर्टिमान स्थापित किया है कॉंग्रेस पार्टी ने 70 साल में केवल बहनों के नाम का गरीबों के नाम का उपयोग किया है उनके नाम पर विबिन्न प्रकार से शोशन किया है और वही काम आज भी कर रहे हिमाचल प्रदेश की वर्तमान कॉंग्रेस सरकार ने सत्ता प्राप्ती के लिए 2022 की अंदर घरगर में जाके फारम बाटे और कहां कि हर बेहन को पंद्रा सो रुप्या महीना देंगे पंद्रा महीने हो गए एक पूटी कॉड़ी नहीं दी और फिर दुबारा अग चुनाव आ गया लोकसभा का चुनाव दृष्टिकत रखते हुए फिर एक बार बहुत बड़ा जूट फेक दिया और एक नया फॉर्म इंद्रा जी की फोटो लगा के उसको घरों में भेजना शुरू कर दिया परे चुनाव आ गया अब तुम्हार को याद आ गई वो गारंटी बजट में प्राबदान नहीं अगर बाइस लाक बेहनों को आपने पंद्रा सुरू रुपे देना है तो चार हजार क्रूर रुपया एक वर्ष में चाहिए और मैं आज कह रहा हूं कि चुनाव तीन महीन में निकल जाएगा और तीन महीने के बाद दुबारा से ये कॉंग्रेस की सरकार शिरी सुखविंदर सिंग जी की सरकार एक ही बात कहेगी हमारे पास तो पैसे नहीं हैं ये वोट लेने के लिए जो जूठी बातें करते हैं इसके विपरी माननिये नरेंद्र भाई मोदी ज और बहनों के कल्यान के लिए उनके उत्थान के लिए प्रतिबद्ध हैं और उन्हीं की गारंटी के कारण आज बहनों का विकास होता हुआ दिखाई लिए